हेलो एवरिवन, रित्तु खन्ना गुड लाइफ में आपका स्वागत है मैं आज बना रहे हूँ मैकराणी सैलेट जिसके लिए मैंने एक कप मैकराणी ली है तो आईए हम इसको बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले मैं एक पतीली में गरम पानी रख रहे हूँ जब तक ये पानी बॉयल होता है तब तक मैं सॉस त्यार कर लेती हूँ सॉस के लिए मैंने एक बाउल लिया है इसमें मैं डाल रहे हूँ तीन बड़े चमच दही आप अपनी पसंद के रुसार ज्यादा भी ले सकते हैं साथ में म्योनीज आप इसे चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं मैं एक बड़ा चमच इसमें म्योनीज का डाल रहे हूँ आप बिना म्योनीज के भी बना सकते हैं साथ में सॉस टोमेटो कैचप एक बड़ा चमच आप अपने सॉस के अनुसार इसको डाल सकते हैं कम ज्यादा कर सकते हैं साथ में पैरी पैरी सॉस ये भी एक बड़ा चमच और गैनो आदा छोटा चमच सॉल्ट, तेस के अनुसार इन सारी चीजों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने इनको मिक्स कर लिया है हमारी सॉस तयार है अब हम मैकराणी उबाल लेते हैं पानी उबल चुका है हमने इसमें मैकराणी डाल दी है दो से तीन मिनट में ये उबल जाएगी फ्रेंट्स देखिए हमारी मैकराणी उबल चुकी है अब इसके अंदर मैं थोड़ी सी ब्रॉकली डाल रही हूँ हमने ब्रॉकली को बॉयल नहीं करना है जब मैकरोनी उबल जाएगी तो आप उसमें मैकरोनी डाल दें ब्रॉकली को हमने ब्लांच करना है बॉयल नहीं करना है मैकरोनी हमारी उबल चुकी थी तो हमने इसमें ब्रॉकली डाल दी हमने इसको कुछ सेकेंड के लिए इसमें छोड़ना है बस हमारी जो ब्रॉकली है वो ब्लांच हो जाएगी बॉइल होने से इसका टेस्ट खराब हो जाता है देखिए हमारी जो ब्रॉकली है ब्लांच हो रही है इसका कलर एकदम ब्राइट हो रहा है अब हम इसको छान लेते हैं अब मैं इसके उपर डाल लिए थोड़ा सा ठंडा पानी जिससे इसका स्टार्च निकल जाएगा हमारी मैकराउनी बॉयल हो चुकी है ब्रॉकली ब्लांच हो चुकी है हमने मैकराउनी को बॉयल करके बॉयल में डाल दिया है साथ में ब्रॉकली को ब्लांच कर लिया है अब मैं इसमें कुछ सबजियां मिक्स करूँगी मेरे पास कुछ सबजियां रखी थी जिनको मैंने काट लिया है आप अपनी पसंद के अनुसार कुछ भी डाल सकते हैं मैं इसमें डाल रहे हूँ ग्रीन कैपसिकम येलो कैपसिकम कैरेट खीरा टमाटर रेट कैपसिकम अब इन सारी चीजों को मच्छे से मिक्स कर लेंगे अब ये जो सॉस हमने बनाई थी वो इसमें डाल देंगे बस हमारा सैलेट जो है अब तयार है साथ में मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी काले मिर्च सॉस आप अपनी पसंद के अंसार बना सकते हैं मैं इसको थोड़ा सा और फ्लेवरफुल बना रही हूँ इसलिए काले मिर्च डाल रही हूँ मुझे थोड़ा स्पाइसी खाना है तो इसलिए मैं इसमें थोड़ी सी सॉस और मिक्स करूंगी मैं इसमें थोड़ी सॉस और डाल रही हूँ आप अपनी पसंद के अंसार सॉस बना सकते हैं साथने मस्टर्ड ये भी आप्शनल है अब इन सारे चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स ये एक बहुत ही अच्छा सैलेड है आप इसको लंच और डिनर में तो खाई सकते हैं ये एक बहुत अच्छा स्नैक भी है तो हमारा जो सैलेड है वो तयार है हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है बस अब हम इसको सॉफ करते हैं फ्रेंड्स ये मेरा आज का जो लंच है ये रेडी है और बहुत कलरफुल है आपको ये रेस्पी अच्छी लगी होगी ऐसी आशा करती हूँ थेंक यू टेस्टी